तो आप सभी का स्वागत दोस्तों एक बर फिर से मेरे टेरीस गार्डन में और आज फिर से हूँ मैं आपके साथ एक नई वीडियो लेकर और उससे पहले वीडियो को शूट करने से पहले मैं आपको कुछ-कुछ अपने अपराजीता दिखा रही हूं कई कलर की फिलाल मेरे पास खिली वी है अभी आज में आजकल में यह देखिए यह मेरे पिंक परपल कलर और यह डबल पैटल वाली है पूरी पहले भी मैं वैसे दिखा चुक हूं को यह दर दिख रही होंगे आपको यह भी है इधर भी है बीच में में फ्लावरिंग बंद हो गई थी लेकिन मैं इनको कट किया तो देखिए इनमें फिर से फ्लावरिंग सुरू हो गई और यह देखिए पिंक और ब्लू ओ सौरी यह ब्लू और वाइट कलर की यह इसके अलावा और भी बहुत खिल रही है जैसे इसी के साथ की यह भी देखिए इधर भी यह देखिए और वाइट वाली तो काफी उपर तक गई भी है बीच बीच में मेरी और काफी जाड़ इसमें हो गया है फिलाल और मैं और दिखाना चाहती थी अपराजिता लेकिन पूरा टाइम जो उसी में निकल जाएगा और आज मैं जिस प्लांट पर वीडियो बना रही हूं दोस्तों वो आपको इस वक मुझे कहा था कि मैं पान के वीडियो बनाओं या इसकी कटिंग मैं लगाओं तो मैं उसके इसलिए ये वीडियो सूट कर रही हूं तो इसके बारे में जो भी मुझे मोटी मोटी इंफरमेशन है मैं आपको दे देती हूं क्योंकि पान का प्लांट मेरे पास पिछले 4-5 सा से हैं तो मेरे बहुत सारे जानने वाले जो हैं जो मुझे परसनली भी जानते हैं मेरे दोस्त उन्होंने मुझे कहा था कि मैं पान के प्लांट पर वीडियो बनाओं या बहुत सारे लोगोंने मुझे कहा था कि मैं पान की जो है कटिंग लगाओं तो कटिंग तो फिलाल मै ने ऐसे नहीं लगाई है लेकिन जो भी मैंने लगाई है उसका रिचल्ट में सब आपको दिखाऊंगी और सुरुवात में कहुंगी कि पान की जो वराइटी सोती है या पान किस तरह से हमारे यहां पाया जाता है पान की काफी सारी वराइटी सोती है जैसे मगई पान हो गया बनारसी पान हो गया या फिर कैलकटा पान भी होता है और सब से फेमस तो आपको पता हिए बनारसी पान होता है लेकिन मेरे पास जो फिलाल यह वाला पान है यह सायद मुझे पक्का तो मैं quien से नहीं कह सकती हूँ लेकिन यह मगई पान की वराइटी है जब मैंने लिया था तो उन्होंने मुझे बोला था कि यह मगई पान है वैसे महिश बारे में श्वयर नहीं हूँ और पान के बारे में जैसे कि सब जानते हैं यह एक लग्की प्लांट है बास्तू के अकॉर्डिंग भी यह बहुत अच्छा माना जाता है पान का प्लांट मेडिशनल प्लांट भी यह है इसकी मेडिशनल प्रापर्टी भी मैं आपको पहले पिछले कई वीडियो में बता चुकी हूँ जब भी मैंने पान की वीडियो बनाई है हलांकि इस बार मेरा यह पान जो है उतने अच्छे से ग्रोव नहीं हुआ जितने बहतरीन तरीके से यह पिछले साल हुआ था और पिछले साल भी ठीक ही नहीं दुनों करवा चौत के बाद मैंने वीडियो शूट की थी और वो वीडियो भी बहुत अच्छी थी और उसमें मेरे पान की बहुत अच्छी ग्रोथ थी लेकिन इस बार इतनी अच्छी ग्रोथ हुई नहीं है क्योंकि इस साल जब दिल्ली में हमारे यह 50 प्लस की घर्मी पड़ी थी तो मेरा सारा पान का प्लांट खतम हो गया था और मैं उन दिनों थी भी नहीं दिल्ली में तो बच्चों ने जैसे रखा यह रहा और पूरी तरह सूख गया था उसमें लेकिन बरसात आते आते देखिए इसने ग्रोथ पकड़ ली थी जबकि मैं इसको बीच में बिल्कुल करके गई थी पान के लिए climate भी मैंने आपको पहले बता रखा है कि इसको बहुत ज़्यादा गर्मी बहुत ज़्यादा सर्दी बिल्कुल भी पसंद नहीं है बहुत तेज गर्म साथ-साथ इसके climate का भी मैंने आपको बता दिया बहुत ज़्यादा गर्मी बहुत ज़्यादा सर्दी से नापसंद है हमारे जो इंडियन वैदर में यह है यह बहुत ज़्यादा जैसे नम और गर्म जिसे बोलता है humidity वाले वैदर में यह जो है अच्छे से ग्रोव करता है humidity वाला बैदर इसको बहुत पसंद है खास तोर पर हमारे यहाँ जैसे समुंदर के किनारे वाले जो इलाके हैं वेस्ट वेंगोल हो गया या उडिसा हो गया है इन जगों पर पान जो है बहुत अच्छे से ग्रोव होता है दोस्तों क्योंकि वहाँ पर गर्मी के साथ-साथ इसे समुंदर से आने वाली हवाएं जो होती है वो नमी दे देती है तो गर्म और नम इसका बैदर humidity हो जाता है और यही इसकी ideal condition होती है जो इसको चाहिए होती है पान को इसलिए पान अच्छे से वहाँ पर ग्रोव होता है रही बात इसको ग्रोव करने की तो इसका एरेल रूट्स निकलती है just do присy और सिको भी मैंने देखिए बिलकुल वह इसके मॉस स्ट्थिक के थारह ही नवे उपर तक पूरा JUठ में इसको ग्रोव रखा है इसका साथ साथ है जैसे एरियल रूट्स से इनको पानी आपको मॉस्ड रखना होगा इसको अभी भी आपको थोड़े थोड़े पतों में इसकी नमी दिख रही होगी इसको पानी देने के लिए भी आपको इस पे करते रहना होगा कंटीनियू ताकि इसके पतों में नमी भर करार रहे और बहुत सारे दोस्तों ने मुझे इसकी कटिंग लगाने को का था तो देखेंए मैंने कई वार लगाई गी लेकिन हं़र बार इसकी कटिंग होके मर गई थी तो मैंने देखी ये वाला method अपना है था देखी मैंने इसकी roots को जो है यहाँ पर दबा दिया था बिल्कुल इसके अंदर और ये देखी इसमें जड़ पकड़ दिया तो मैं इसको निकाल ने रही हूँ बाद मैं मैं इसको पूरा cut कर दूँगी यहाँ से और ये भी देखी ये मैंने सारी जगर दबा रखी है पूरे थोड़ा हो सकता आपको अंदेरा दिख रहा हो क्योंकि शाम का टैम है अब ये देखी इसमें भी देखी आपको roots दिख रही होंगी क्योंकि मैंने ये इसके अं सब्सक्राइब करते हैं तो थोड़े दिनों बाद स्वारी मर गया था ये बिल्कुल और बात करूं इसको भी नाइट्रोजन रिच फटलाइजर जो है चाहिए होता है दोस्तों बहुत जादा जैसे फटलाइजर ये खाना पीना खाने वाला ये प्लांट है नहीं इसको आ सासाथ आप इसमें कॉफी का पानी इस्प्रे कर सकते हैं जो कि नृट्रोजन रिच फटलाइजर हो और काफी जो होता जैसे एसे इसके स्वाइल को बना देता है तो इसको पुछ पसंद होती है इसके साहथ आप इसमें एप्सम सोल्ट का जो वाटर होता उसको भी इसको इ प्रेट कर सकते हैं तो इसके पत्ते बहुत अच्छे से चलेंगे और काफी हेल्दी आपका प्लांट रहेगा पान का हमेश्द आपके पास रहेगा मेरे पास तो यह पिछले पान साल से है और अब इसका जो climate है या जो इसकी grow करने की कभी ये grow होता है कभी ये dormancy में जाता है कभी मरता है कभी अच्छे से grow करता है मुझे सब चीजें बहुत अच्छे से समझ आ गई हैं तो मैं इसको असानी से handle कर लेती हूँ अब अपने पास और इसके साथ साथ इसमे में जो है बिमारिया लगने की जहां तक मैं बात करूँ मेरे यहां तो नहीं लगी है बिमारियां लेकिन कभी कभी इसमें red mite जो होती है red mite आफिड जो होती है वो अटक कर सकती है हलां कि back side में कहते हैं उपह्तों के लगती मेरे यां तो नहीं लगी है क्योंकि मैं अक्सर नीम मॉयल का स्प्रे करती रहती हूं इंनीम की वज़े से देखिए पत्ते ऐसे हो रखें थोड़े से अगर आपके प्लांट में एफिट का अक्टैक होता है तो मेरे हां तो खैर कभी हुआ नहीं है इसलिए मुझे इस्तनी ज्यादा इसकी जरुत पड़ी नहीं वेज में मैं नीम अवेल डाल देती हूं तो उसी से सही उसरो ब्रशन है और जैसे मैं वीडियो के पहले भी इसको बताया आपको की तेज गरमी और तेज सर्दी से आपको बस अपने और कि कभी लगा लेती हूं लेकिन फिर भी इस पर गर्मी का जो है बहुत अस्वर होता है और सर्दी में मैं इसको पूरा उठाके अंदर जीने की साइट रख देती हूं जिससे कि इसको थोड़ा सा इसको गर्म हाट वहां पर मिल जाए पूरी तो यह अच्छे से ग्रो हो जाए ब अश्य ज्comb Resistance को करते हैं कि अच्छे से चलेगा और कटिंग से ग्रो हो जाता है मैंने पहले भी बताया लेकिन मेरे यहां मैंने करके देखा है नहीं हुआ है प्रून करने से कुछ और होगा या नहीं होगा लेकिन प्लांट आपका घना हो जाएगा कटिंग से यह बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है मेरे यहां नहीं हुआ है लेकिन जो मुझसे भी अच्छे गार्णर है या जैसे नर्सरी वाले हैं वो पता नहीं कैसे कटिंग से ग्रो कर देते हैं और मैंने तो अभी नया मेथड अपलाई किया तो उसका भी रिजल्ट मैं आगे आपको दिखाऊंगी इसमें पान को लेकर दोस्तों जो मोटी मोटी चीजें थी जैसे ये लक्की प्लांट है ये मैडिस्नल प्लांट है पूजा में ये काम आता है क्लाइमेट वेदर हर चीज मैंने जो मुझे नौलेज थी मोटी मोटी वो मैंने आपको बता दी है इसका रख रखाओ कैसे करना है और नए गार्णर के लिए मेरी यही सला है दोस्तों कि आप कुछ टैम थोड़ा सा रुख जाएए ज्यादा सर्दी में आप इसको मत खरी दिये प्योंकि आप इसको संभाल नहीं पाएंगे यह राइट टाइम है अगर आप अभी लाकर थोड़ा सा लगा सकते हैं तो ठीक है बहुत सर्दी और बहुत तेजगर्मी में यह आपके हाँ ग्रो हो नहीं पायागा या आप इसको संभाल नहीं पाएंगे और यह प्लांट शॉक ट्रीटमेंट में जाका मर जाएगा तो यह जो भी इंफर्मेशन मैंने आप लोगों को दी है उम्मीद करती हूँ आपको यह पसंद आई होगी मेरी दौरा दी गई जानकारी जो भी मैंने आपको दी है इंफर्मेशन और यही कहूँगी आप लोगों से कि लाइए पान लगाइए पान और खाइए पान जाते जाते यही कहूँगी कि आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को देखने के लिए थैं